हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपके साथ अनुश्री मुखर जी बिग बॉस 12 खा खिता अब अपने नाम करने वाली दिपिका ककर फिल्हाल अपने सक्सस को एंजोई कर रही है ये तो आप जानते ही है कि दिपिका ककर ने बिग बॉस 12 के फिनाले में श्रीशंद को पचारते हुए शो की ट्रोफी अपने नाम कर ली है वही अब दिपिका ककर ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक एमोशनल पोस्ट भी शेयर किया है उन्होंने ये एमोशनल पोस्ट श्रीशंद के लिए लिखा है इस लेटर के साथ दिपिका ककर ने उन सभी पलों को याद किया है जो उन्होंने बिग बॉस के घर में श्रीशंद के साथ बिताए दिपिका ने लिखा की मेरे लिए सबसे ज़ादा गर का पल क्योंकि बिग बॉस के आखिर में टॉप टू में श्रीशंद दिपिका थे थैंक्यू भाई मेरा साथ देने के लिए चाहे कैसी भी हालात हो उस वक्त हम दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रहे यह हम दोनों के लिए सबसे बड़ी ताकत थी मैं घर में आपके साथ बिताए हुए हर पल को याद कर रही हूँ घर का गेम लड़ाई और साथ में मिलकर खाने को मैं मिस कर रही हूँ मैं जंदिगी भर के लिए हमेशा आपकी बहन रहूंगी तो देखा आपने भले ही शोग खत्म हो गया हो लेकिन दिपिका अपने भाई श्रीशंद को बहुत ही जादा मिस कर रही है आपको बता देखिए बिग बॉस सीजन 12 के पूरे सीजन में दिपिका और श्रीशंद का भाई बहन वाला रिष्टार चर्चा का विशय बना था वेल देखना तो अब ये दिल्चस्प रहेगा कि दिपिका चल्द ही किस शोव में दमदार्व आफसी करती है वैसे आपको इस बार का सीजन कैसा लगा हमें कामेंट करके जरूर बताए और बिग बॉस से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ